वो रविंद्र जाडेजा का वो आखिरी गेंद पर शॉट, पहले चार, उससे पिछली गेंद पर छह, वो तो मुझे अभी भी याद है। महेंद्र सिंह धोनी के लिए जो प्यार का सैलाब उमड़ा था पिछले साल, वो मुझे अभी भी याद है। आई I mean mean, ऐसा लगा कि पूरे देश को येलो फीवर हो गया है। प्यार, जज्बात और I mean just the admiration for Mahendra Singh Dhoni. Last dance कह रहे थे पर डेफिनेटली not. Mahendra Singh Dhoni इस साल भी चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान हैं और uh, एक बार फिर कोशिश करेंगे कि सक्सेसफुली डिफेंड कर पाएं अपने टाइटल को। एक बार ये टीम पहले ऐसा कर चुकी है, क्या दूसरी बार ऐसा कर पाएंगे? ऑफकोर्स डेवन कॉनवे की अनुपस्थिति कितनी खलने वाली है। मथीशा पथिराना अगर नहीं खेल पाते तो उनकी रिप्लेसमेंट क्या होगी, कौन करेगा ओपन, मिडिल ऑर्डर में समीर रिजवी का रोल क्या हो सकता है। Let's talk about the Chennai Super Kings. Whistle पोड़ू army यार। Probo प्रेजेंट्स चोपड़ा जी की Cricket चौपाल में आप सभी का हाथ जोड़ के स्वागत है। और एज uh, प्रॉमिस्ड अब हम स्टार्ट करने वाले हैं अपनी IPL जर्नी। अब IPL जर्नी तो चैंपियन के साथ शुरुआत की जाए ये एकदम सही है। आ, इनका पहला मुकाबला एक्चुअली चेन्नई में ही है और आरसीबी के सामने है। ये 22 मार्च को मुकाबला खेला जाएगा। आ, लेकिन आ, हम उस जर्नी पे पहले जाएं, आ, उससे पहले आ, मैंने कहा थोड़ा सा जब चेन्नई का थोड़ा सा कहते हैं ना primer, what is this team. बड़े प्यार से मैं कह रहा था पहले जब ये आठ टीम का टूर्नामेंट होता था कि ये वो टूर्नामेंट है जिसके अंदर सात टीम आपस में भिड़ती हैं चेन्नई सुपर किंग्स से फाइनल में मिलने के लिए। टीमें दस हो गई, पर कहानी में कुछ ज़्यादा बदलाव नहीं आया है क्योंकि बारह बार ये प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई करे हैं in the fourteen seasons that they have played. Just think about the consistency यार, आ, कि चौदह ही सीजन हुए हैं इनके, दो सीजन ये बाहर रहे थे, आ, उसमें से बारह बार ये क्वालिफाई कर गए यार। I mean incredible. दस तो ये फाइनल खेले हैं, उनमें से पांच ये जीते हैं। I mean क्या कंसिस्टेंसी अलग लेवल की है कि चौदह में से बारह बार क्वालिफाई करते हैं प्लेऑफ्स के लिए, दस बारह फाइनल तक पहुंच जाते हैं और उसमें से पांच ट्रॉफी उठा भी लेते हैं। I mean it's absolutely incredible. Mahendra Singh Dhoni ये एक्चुअली हर बार रिटेन हुए हैं। किसी भी अगर आप ऑक्शन को देखें उससे पहले हमेशा ये महेंद्र सिंह धोनी को रिटेन करते हैं, तो थम्स अप वहां मिलता है। किसी भी फ्रेंचाइज के इतिहास में कोई भी ऐसी फ्रेंचाइज नहीं है जिसके इतने कम कप्तान रहे हों। सिर्फ तीन ही कप्तान हुए हैं इसमें जिसमें महेंद्र सिंह धोनी सबसे ज़्यादा कप्तानी की है। आ, बाकी जो दो कप्तान रहे वो स्टैंड इन कैप्टन्स रहे थे। ज़रूर एक सीज़न में शुरुआत कराई थी जड्डू से, पर मिड सीज़न चेंज करवाया। आ, उसके अलावा कोई कप्तानों में बदलाव इन्होंने किया ही नहीं है। सुरेश रैना कुछ समय के लिए, आ, कुछ समय के लिए Ravindra Jadeja, I tell you exactly दो सौ पैंतीस मुकाबलों में धोनी, छः मुकाबलों में रैना और आठ मुकाबलों में जाडेजा। That's about it यार। इनसे ज़्यादा किसी का जो कोच है ना, मतलब उतना लंबा टेन्योर किसी कोच का भी नहीं रहा है। That's Steven Fleming. Highest run scorer जो है इस टीम के वो हैं चिन्ना थलाई। मोस्ट विकेट्स डीजे ब्रावो 140 विकेट उनके नाम है। बड़ा इंटरेस्टिंग एक्चुअली ये ये फ्रेंचाइज जो है It's almost like an institution जिसके तरफ से, जिसके लिए आप हमेशा खेलना चाहते हैं। क्योंकि मैं अभी तक किसी भी एक चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाड़ी से नहीं मिला हूं जिसने ये कहा हो कि मुझे ना मज़ा नहीं आया, या फिर मैं ये चलो let me just go step further, मैं किसी से नहीं मिला हूं जिसने ये ना कहा हो कि यार उस फ्रेंचाइज में ना दोबारा खेलने का मन है और कहीं नहीं जाना चाहता, क्योंकि it's like a family. बड़े बड़ी कोहेसिव यूनिट बनाते हैं। महेंद्र सिंह धोनी को पूरी तरह से उसकी कमान थमा देते हैं, one man running the entire show. और इस वजह से जो सक्सेसफुल रही है ये टीम, सक्सेसफुल होना चाहता हूँ, सक्सेसफुल होना चाहता हूँ। तो भैया जाइए चेन्नई में, क्योंकि इनके इतिहास में बहुत बार ऐसा भी हुआ है कि खिलाड़ी जो कई जगहों पे अनसक्सेसफुल रहे वो यहाँ आकर सक्सेसफुल हो गए। Successful, you remember that right. पिछले साल भी हमने देखा अगेंस्ट ऑल ऑड्स आते हैं, फिर एक बार ट्रॉफी उठा जाते हैं। अब इस साल क्या की जाए उम्मीद? Firstly this is the squad in front of you. अब आपने स्क्वाड देख लिया, अब इस स्क्वाड के अंदर कुछ बदलाव करने की गुंजाइश हो सकती थी पर है नहीं, हाँ, क्योंकि डेवन कॉनवे भी कुछ समय के लिए बाहर हैं, वो वापस आ जाएंगे। मतीश पतिराना की इंजरी के ऊपर अभी भी कोई क्लैरिटी नहीं है कि कितने मैचेस मिस करेंगे या फिर मिस करेंगे या नहीं करेंगे। आ, सो उसके लिए बात हम ज़रूर करने वाले हैं, पर तभी मेरे जहन में कुछ सवाल भी आ जाते हैं, आपके जहन में भी सवाल आएंगे। आ, पहला सवाल यही है, क्या ये चेन्नई इस साल टूर्नामेंट जीत जाएगी? मुझे लग रहा है शायद नहीं जीत पाएगी। देखिए एक बार ये कर चुके हैं ऐसा, ये अपने सक्सेसफुली टाइटल को डिफेंड कर चुके हैं एक बार, आ, क्या दूसरी बार कर पाएंगे? I am not hundred percent certain. दूसरा सवाल, क्या ऋतुराज गायकवाड़ को ऑरेंज कैप मिलेगी? मुझे लग रहा है नहीं मिलेगी, पर्सनली मुझे लग रहा है कि नहीं मिलेगी। और तीसरा सवाल है कि रचिन रविंद्रा जो हैं वो चार सौ पचास से ऊपर रन बनाएंगे। सी वो बनाने के चांसेस इनके ब्राइट हैं, प्रोवाइडेड ये IPL की शुरुआत करें, मतलब पहले ही मैच में खेलते हुए नजर आएँ। अब आप सोच रहे हो मैं सवाल क्यों पूछ रहा हूँ, क्योंकि हमारे जो स्पॉन्सर है उनका नाम है Probo, और Probo क्या है? Probo is an opinion trading platform, और वहाँ पर अपनी ओपिनियन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पूरी इंडियन T20 लीग में आप जाइए, वहाँ पे अपनी ऐप को फटाफट डाउनलोड कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में अप टू रुपीज़ ट्वेंटी फाइव मिल जाएंगे अगर आप मेरे लिंक से गए तो। उसके बाद आप फिर अपनी सुविधा के अनुसार, अपने ज्ञान के अनुसार, अपनी अंडरस्टैंडिंग के अनुसार आप अपनी कैटेगरी चूज़ कीजिए और उसमें से सवाल चूज़ कर लीजिए। सिंपल आंसर होते हैं येस या नो, वो आप जो चूज़ करना चाहें कर सकते हैं। और उसके बाद जीते हुए पैसों को अनलिमिटेड विड्रॉ कर सकते हैं गूगल पे, यूपीआई के जरिए। करोड़ों लोग ऑलरेडी खेल चुके हैं तो आप भी खेल सकते हैं। इन्वेस्ट वाइजली, प्ले सेंसिबली। इस पूरे इंडियन T20 लीग के सीजन में अपने को क्या करना है, ओपिनियन का इस्तेमाल करना है, करना है सिर्फ Probo पे करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। चलो जी, अब क्योंकि प्राइमर हमारा हो चुका है अब कि भाई क्या है चेन्नई, चेन्नई को हमने समझने का प्रयास किया। Now let's start with their strengths. अब इस टीम के strengths क्या हैं? देखिए सबसे बड़ा जो स्ट्रेंथ है उसका, उस खिलाड़ी का नाम ही जो मुझे लगता है ना, वो महेंद्र सिंह धोनी है, क्योंकि ये जो कप्तान है ये टीम को चलाना जानता है, ये वो है जिसके पास माइडास टच है, जिसको इसको हाथ लगाते हैं वो सोना बन जाती है। ये लोगों को फ्रीडम प्रदान करते हैं कि शिवम दुबे को प्लेयर सडनली आपने देखा the best of Dube, the best of Rahane, मतलब प्लेंटी ऑफ एग्जाम्पल्स हैं यार जो इनके अंदर फ्लरिश करते हैं। एक बार फिर सीज़न की शुरुआत ये करेंगे और महेंद्र सिंह धोनी एक बड़ी स्ट्रॉन्ग फैक्टर के रूप में मेरे सामने है, क्योंकि T20 Cricket में कप्तान का रोल जो है बहुत बड़ा होता है और इससे बड़ा कप्तान आपको आसानी से नहीं मिलेगा। सो चेन्नई सुपर किंग्स की एक बहुत बड़ी ताकत ऑफ कोर्स is Mahendra Singh Dhoni. दूसरी इस टीम की जो ताकत मुझे नजर आती है वो आती है कि बैटिंग ऑर्डर सॉलिड है यार। अगर आप देखें ऋतुराज गायकवाड़ को देख लेते हैं शुरुआत में, जो कि कंसिस्टेंटली रन्स बना रहे हैं। पिछले IPL से इस IPL के बीच में थोड़ी इंजरी ज़रूर रही, पर एक सौ भी बनाया ऑस्ट्रेलिया के सामने, तो थोड़ा सा कद वैसे भी कॉन्फिडेंस के साथ बड़ा ही होगा। आ, उसके बाद नहीं अगर डेवन कॉनवे अगर हों तो बहुत ही अच्छे, उनके भी बहुत रन्स रहे, one of the most successful opening साझेदारियाँ। पर वो अगर नहीं होते तो डैरल मिचेल भी हो सकते हैं, रचिन रविंद्रा भी हो सकते हैं और अजिंक्य रहाणे भी हो सकते हैं। इन तीन में से आप किस दो खिलाड़ियों को खेलते हुए देखेंगे, जिसमें से रहाणे कंफर्म्ड होंगे, बाकी दूसरे या तो रचिन हो सकते हैं या फिर डैरल मिचेल हो सकते हैं। अगर उनका मन करे कि हमें मोइन अली को नहीं खिलाना, इन दोनों को खिलाना, तो वो दोनों भी हो सकते हैं। I mean those are the options that are available to them. उसके बाद आपको शिवम दुबे बाद में नजर आएंगे, फिर आपको रविंद्र जडेजा नजर आएंगे, फिर आपको महेंद्र सिंह धोनी नजर आएंगे। I think team के अंदर बैटिंग में गहराई तो है यार, uh, और अच्छी टीम है, अच्छी टीम विद गहराई। और महेंद्र सिंह धोनी जिस तरीके की बैटिंग उन्होंने पिछले साल की, उन्होंने ये बता दिया कि यार अगर मैं डेढ़ सौ की स्पीड पे स्लो नहीं हो रहा, मेरे रिएक्शंस अगर कमज़ोर नहीं हो रहे, तो I am contributing as a batter. तो ये बैटर के रूप में आपको कंट्रीब्यूट करते हुए नजर आएंगे। तो अच्छी बैटिंग, अच्छी कप्तानी और बड़े ऑलराउंडर से भरी हुई टीम है। इस टीम के पास ऑलराउंडर की भरमार होती है। दीपक चाहर भी ऑलमोस्ट लाइक प्रॉपर बैटर हैं, मतलब अगर आप उनको नीचे बैटिंग कराएं, दीपक चाहर तक इनके पास बैटिंग रहती है। शार्दुल ठाकुर का एडिशन है जो बैटिंग ठीक ठाक कर लेते हैं। रचिन रविंद्रा ऑलराउंडर है, मोइन अली ऑलराउंडर हैं, इनके पास रविंद्र जाडेजा ऑलराउंडर है, एम एस ऑलराउंडर है। I mean batting के अंदर इनक्रेडिबल अमाउंट ऑफ डेप्थ है। सिर्फ एक दो श्रीलंकन होते हैं, मथीश पथिराना एंड महीश तीक्ष्णा, जो बैटिंग नहीं करते, पर उसके अलावा जितने ये खिलाड़ी खेलते हैं नंबर नौ तक इनके पास बैटिंग होती है। तो इनक्रेडिबल ऑलराउंड का जो इनका सशक्त है, जो जिस तरीके की इनकी शक्ति है, आ, वो इस टीम को बड़ा खास बनाती है। तो ये रही भैया इस टीम की strengths, तालियों वाली स्ट्रेंथ है इनकी। वीकनेस है क्या कोई? Now let's let's look at the weakness कि क्या हो सकती है वीकनेसेस। मेरे को मतलब बैटिंग हमने अच्छी देख ली, uh, मुझे फास्ट बॉलिंग भी ठीक लग रही है यार, फास्ट बॉलिंग ठीक है। देखिए दीपक चाहर हैं, तुषार देशपांडे हैं, शार्दुल ठाकुर हैं, उसके बाद मुकेश चौधरी इस बार फिट हैं, सिमरजीत सिंह हैं, और फिर आपके पास मथीश पथिराना है, आपका मुस्तफिजुर रहमान है। I mean बहुत सारे फास्ट बॉलिंग के विकल्प ऑलरेडी मौजूद हैं इनके पास, तो ऐसी कोई परेशानी नहीं है। स्पिन डिपार्टमेंट में थोड़ी दिक्कत लगती है, जब मैं इनका स्पिन देखता हूँ ना तो वहाँ लगता है कि थोड़ी दिक्कत है। Maheesh Theekshana, he is a very decent bowler, इनका बहुत अच्छे से इस्तेमाल एम एस कर लेते हैं, पर ठीक बॉलर है। उसके बाद रविंद्र जाडेजा, वो भी आई I mean mean, सबसे best of Jadeja comes in test cricket. उसके बाद एक दिवसीय Cricket, और सबसे नीचे रखता हूँ मैं उस सूची में आ, उनके T20 Cricket की बॉलिंग को। ऑफकोर्स कप्तान फिर इनसे बेस्ट निकलवा लेते हैं, पर रविंद्र जाडेजा के रूप में एक प्रॉपर इनके पास स्पिनर रहता है। फिर इनको मिचेल सैंटनर को खिलाएं या ना खिलाएं, ये वाली एक समस्या रहती है। मोइन अली से पिछले साल एंड में बॉलिंग ही नहीं कराई आखिरी के चार पांच मैचेस में। तो स्पिन डिपार्टमेंट में रविंद्र जाडेजा के बाद कोई Indian Bowler, प्रशांत सोलंकी हैं लेकिन खिलाते नहीं हैं, तो कोई भी इंडियन स्पिन ऑप्शन अवेलेबल नहीं है बारिंग रविंद्र जाडेजा जो 11 में खेलें, यानी कि ओवरसीज कंटिंजेंट के ऊपर थोड़ा ज़्यादा दबाव रहता है कि स्पिन बॉलिंग भी वो ज़्यादा करें, which in my opinion is not the greatest of things. क्या कहते हो आप? opportunities क्या है? देखिए opportunities SWOT Analysis करना, स्ट्रेंथ हो गई, वीकनेस हो गई, opportunities uh, तो एक बार फिर है भैया इस पूरी टीम के लिए कि महेंद्र सिंह धोनी को uh, एक बार फेयरवेल दे दो, क्योंकि अब पता नहीं ना, देखो जब भी एमएस खेलेंगे ऐसा लगता है कि आखिरी साल है, हालांकि वो आ जाते हैं अगले साल खेल जाते हैं। और मेरी जब लास्ट दीपक चाहर से बात हो रही थी तो उन्होंने कहा था कि आ, यार वो खेल देंगे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, मुझे लग रहा है कि और खेलेंगे, ऐसा उनको लगा था। ऑफकोर्स अजिंक्य रहाणे के रन नहीं बने हैं यार, तो उनके लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी है। मेरे हिसाब से शिवम दुबे के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि उनका ना वर्ल्ड कप में नाम आ सकता है। पहले उन्होंने भारत के लिए रन बनाए T20 आइज़ में, उसके बाद उन्होंने रणजी ट्रॉफी में जाके रन बनाए, विकेट्स भी चटकाए। अब यहाँ पे एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है। और ऋतुराज गायकवाड़ इंजरी के चलते थोड़ी सी अपनी जगह गंवा बैठे, पर उनके लिए भी तो वर्ल्ड कप की अपॉर्चुनिटी है। Deepak Chahar has fallen off the radar क्योंकि थोड़ी इंजर्ड रहे थे, उपलब्ध नहीं थे, पापा की तबीयत खराब थी, लेकिन अब उनके लिए भी बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि भाई चलो आ जाओ। शार्दुल ठाकुर कहाँ 10-12 करोड़ और कहाँ 4 करोड़, तो वो जो एकदम से फॉल फ्रॉम ग्रेस कह सकते हैं आप in terms of the money, वो वापस उनके पास सब खींचने का मौका है कि I am still as good यार, तो मैं उतने ही पैसे डिजर्व करता हूँ। और ये परफॉर्मेंस जो वो बता सकती है क्योंकि रणजी ट्रॉफी में अच्छा करके ऑलरेडी बहुत आ रहे हैं। मुझे लग रहा है कि ये सीज़न शायद इस तरीके से भी देखा जाएगा कि कौन हो सकता है चेन्नई का अगला कप्तान, तो ऋतुराज गायकवाड़, रविंद्र जाडेजा, इन सब के लिए बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि if you want to be the next leader तो फिर इस वाले सीज़न में अच्छा प्रदर्शन करना होगा, वो मैच्योरिटी के साथ खेलना होगा। Last but not the least, strategy क्या होगी इस टीम की? SWOT Analysis है ये, स्ट्रैटेजी क्या होगी? देखिए स्ट्रैटेजी ना ये ये पिच के अनुसार चलते हैं। पहली बात तो हर टीम को चलना चाहिए, पर इनका तो वैसे भी उस अंदाज में चलते हैं और बड़े मेटिकुलसली प्लान करते हैं। चेस के जो प्लेयर होते हैं ना, जब आप चेन्नई के ड्रेसिंग रूम से बाहर की तरफ निकलते हैं, एक पिच राइट पे एक लेफ्ट पे है। जब वो राइट वाली पिच पे जाते हैं तो राइट वाली पिच पे वहाँ बॉल ज़्यादा टर्न होता है, लेफ्ट वाली पिच पे गेंद जो है बड़ी अच्छी बैट पे आती है, पाटा रहती है। तो जब उनका मन करता है कि चलो इस तरफ चलते हैं, सामने वाली टीम के पास स्पिन नहीं है, अपन चलते हैं स्पिन की तरफ, तो स्पिन की तरफ चले जाते हैं। फिर उनका मन करता है आज हम बैटिंग की तरफ चलते हैं क्योंकि शुरुआत में ना बल्ले से रन बनने चाहिए, तो फिर वो दूसरी तरफ चले जाते हैं। So they have the options और उन ऑप्शंस का बड़े अच्छे से इस्तेमाल करते हैं, ये उनकी स्ट्रैटेजी का हिस्सा है। uh, दूसरी इनकी स्ट्रैटेजी ये है कि ये they keep building, they are not a team जो आके suddenly top heavy batting lineup और जाके धम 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 बड़े शॉट्स लगाना शुरू करें ना। uh, ये ध्यान ध्यान से चल के करने वाली टीम है, एक जगह बिल्ड करते हैं क्योंकि धोनी का टेम्पलेट ही Cricket का ये है।
Take the game deep, अंत तक लेकर जाइए और उसके बाद आप गेम को क्लोज कीजिए, अच्छे से फिनिश कीजिए। फिनिशिंग इस टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहती है क्योंकि they always build towards that finish. आप पिछला फाइनल भी उठा के देखेंगे तो यही है, to build towards that finish. तो उस तरीके की Cricket ये खेलते हैं। अगर बल्ले के साथ देखें, खिलाड़ियों को बड़े अच्छे से इस्तेमाल किया पिछले साल, वही करेंगे इस बार भी। शिवम दुबे को कभी ऊपर, कभी अजिंक्य को नीचे, कभी हो सकता है डैरल मिचेल को ऊपर, कभी हो सकता है एम एस खुद इस बार ऊपर ऊपर बैटिंग करने आ जाएँ क्योंकि this time the knee is better. गेंदबाजी में अगर देखें तो दीपक चाहर से नई गेंद के दो या तीन ओवर, नई गेंद से विकेट चटकाना, उसके बाद गेंद को कंट्रोल करके रखना और एंड में वहां पर मथीशा पथिराना और महीश तीक्ष्णा को अनलीश कर देना कि भाई इनके सामने छक्के मारो। I think that's the kind of strategy that they follow. अगर मथीशा पथिराना नहीं होंगे तो शुरू में मुस्तफिजुर रहमान आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। First six overs Deepak Chahar is the wicket taker, last five six overs फिर वो देखना शुरू करते हैं मथीशा पथिराना, महीश तीक्ष्णा या फिर मुस्तफिजुर रहमान। और हो सकता है मुस्तफिजुर रहमान के अभी तक मतलब ना IPL के आंकड़े बहुत अच्छे नहीं रहे हैं, और हो सकता है अभी चेन्नई आ गया तो पता चले कि इनके आंकड़े भी बहुत कमाल के हो जाए। दैट इज़ ऑल्सो पॉसिबिलिटी. तो इंटरेस्टिंग होगा सीज़न कि किस तरीके से डिफेंड कर पाते हैं अपने टाइटल को या नहीं कर पाते हैं, किस तरीके से शुरुआत करते हैं। ये तो मेरी राय थी कि भाई strength, weaknesses, opportunities and strategy of Chennai. Chennai की हमने थोड़ी हिस्ट्री की बात भी की, थोड़ा सा प्राइमर दिया आपको कि हैं कौन, इनको पहचानो ज़रा कि आ गया है डॉन, अरे दीवानो मुझे पहचानो, ना आया ये है डॉन। डॉन है भाई वो इस Cricket का नाम है उसका Mahendra Singh Dhoni. Like share subscribe comment notification घंटी बजा दीजिए और Probo का लिंक है उसको जाके चेकआउट कर लीजिएगा। अप टू रुपीज़ ट्वेंटी फाइव मिलेंगे। एक हमारा इंग्लिश का चैनल भी हमने अब लॉन्च कर दिया है, do check that out as well, क्योंकि बड़ी अच्छी अच्छी हमने वहाँ पे स्टोरीज डालनी शुरू की हैं। They are of course in English, तो अगर आप वो सुनते हैं तो please do check it out और अपनी ओपिनियन बताइएगा ज़रूर कि आपको क्या लग रहा है, क्या चेन्नई इस बार जीत सकता है, कौन इनका हाईएस्ट रन स्कोरर हो सकता है और कहाँ पहुँचेगी ये टीम, जीतेगी या one two three four. What is your opinion my friend?